Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के वीडियो में हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेंटी फोर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका क्या हो गया भाई, ट्वेंटी फोर। अब से हमने एक से लेकर ट्वेंटी थ्री तक जितने भी आपके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन हैं सबको हमने एक एक करके डिस्कस कर लिया है। लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन सभी जो भी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वो सब हम यहाँ पर एक एक करके डिस्कस कर रहे हैं। आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर की, ठीक है। कह रहा निम्न रंजकों के संश्लेषण की क्रिया की विधि का अनुप्रयोग दीजिए। संश्लेषण मतलब इनका सिंथेसिस कैसे होता है, इनका निर्माण कैसे होता है, ये पूछ रहा है। और विधि तथा अनुप्रयोग, इनके बनाने की विधि भी लिखनी है और इनके यूज लिखनी है, ठीक है। कौन कौन से आपके रंजक दे रखे हैं? ये दे रखा है आपका Methyl Orange, दूसरा आपका है कांगो रेड, ठीक है, कांगो रेड, सी है आपका मैलेकाइट, ठीक है, मैलेकाइट ग्रीन, मैलेकाइट ग्रीन, और डी आपका क्रिस्टल वायोलेट, क्या है, क्रिस्टल वायोलेट, ठीक है, क्रिस्टल वायोलेट, और ई आपका है फिनॉल्फथेलिन, क्या है, फिनॉल्फथेलिन, फिनॉल्फथेलिन, एंड एफ है आपका फ्लोरेसिन, क्या है आपका फ्लोरेसिन। तो इनको हम एक एक करके पढ़ेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे Methyl Orange की, and then Congo red, malachite green, crystal violet, phenolphthalein और आपका फ्लोरेसिन। तो आज हम जानेंगे कि आपका Methyl Orange क्या होता है, ठीक है। Methyl Orange जो आपका डाई है वो क्या होता है, Methyl Orange डाई क्या है। तो रंजक की अगर हम बात करें यहाँ पर, रंजक जैसा हमने अभी इससे पहले वाले वीडियो में पढ़ा था कि जो आपके डाई है वो क्या होते हैं। तो डाई की अगर हम बात करें तो ये विभिन्न प्रकार के कपड़ों को रंगने में जो आपका पदार्थ इस्तेमाल किया जाता है उसे हम डाई कहते हैं। क्या कहते हैं, डाई कहते हैं, ठीक है। विभिन्न प्रकार के कपड़ों को रंगने में जिस पदार्थ का उपयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं, डाई कहते हैं। लेकिन याद रखना कि सभी रंगीन पदार्थ, कैसे, सभी आपके रंगीन पदार्थ, सभी आपके रंगीन पदार्थ डाई नहीं होते हैं, ठीक है। सभी रंगीन पदार्थ आपके डाई नहीं होते, यह बात आपको याद रखना है, ठीक है। तो हम बात करेंगे यहाँ पर आपका पहला है Methyl Orange, ठीक है, मिथाइल ऑरेंज की यहाँ पर हम बात करेंगे। तो यहाँ पर दे रखा है आपका Methyl Orange और उसका सिंथेसिस किस तरह से इसको सिंथेसाइज किया जाता है या इसको किस तरह से बनाया जाता है। तो आंसर आपका ये हो जाएगा यहाँ से Methyl Orange. कह रहा है सल्फोनिलिक, क्या है, सल्फोनिलिक अम्ल का डाई एजोटीकरण, किसके साथ, सल्फोनिक अम्ल का डाई एजोटीकरण जीरो डिग्री सेंटीग्रेड ताप और N A N O two तथा एच सी एल से क्रिया कराकर, किससे, N A N O two और एच सी एल से क्रिया कराकर प्राप्त उत्पाद की डाईमेथिल एनिलीन से युग्मन कराने पर एक रंगीन पदार्थ बनता है, जिसे क्या कहते हैं, हेलिएंथिन कहते हैं। क्या कहते हैं, हेलिएंथिन कहते हैं, ठीक है। और इसकी NaOH के साथ, अब जो आपका हेलिएंथिन बनेगा इसकी क्रिया आपको दोबारा से NaOH के साथ में कर देनी है। और कह रहा है कि कराने पर Methyl Orange की प्राप्ति होती है। अब जो आपका बनेगा सबसे बाद में वो क्या बनेगा, आपका Methyl Orange बनेगा। तो कहानी कहाँ से शुरू होगी आपकी, सल्फोनिलिक अम्ल से। किससे, सल्फोनिलिक अम्ल से। इसका क्या करना है, डाई एजोटीकरण करना है। क्या करना है, डाई एजोटीकरण करना है। कब, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर होगा, प्रेजेंस किसकी होगी आपकी, NaN2 होगा, क्या होगा, NaNO2 होगा, और क्या होगा इसके साथ में HCl, ठीक है। इनसे क्रिया कराकर प्राप्त उत्पाद की क्या करते हैं, अब आपका जो दूसरा होगा वो क्या होगा, डाईमेथिल एनिलीन। क्या होगा, डाईमेथिल एनिलीन से युग्मन। अब इसके साथ में इसका क्या कर दिया जाएगा, युग्मन कर दिया जाएगा या इसको जोड़ दिया जाएगा। ऐसा करने पर एक रंगीन पदार्थ बनता है जिसे क्या कहते हैं, हेलिएंथिल कहते हैं। क्या कहते हैं, हेलिएंथिल कहते हैं, हेलिएंथिन कहते हैं। अब कह, कह रहा है कि जो आपका हेलिएंथिल होता है, ठीक है, इसका NaOH के साथ में अभिक्रिया कराने के बाद आपको Methyl Orange मिल जाता है। तो सबसे पहले हमको क्या करना है, सबसे पहले हमें क्या प्राप्त करना है भाई, आपको सबसे पहले हेलिएंथिन प्राप्त करना है। क्या, हेलिएंथिन प्राप्त करना है। इसके बाद क्या कर दोगे, इसकी रिएक्शन NaOH के साथ में कर दोगे और मिल जाएगा आपको Methyl Orange मिल जाएगा। तो सबसे पहले हमारे पास क्या था, सल्फानिलिक एसिड। क्या था, सल्फेनिलिक एसिड। तो सल्फेनिलिक एसिड आपका ये हो जाएगा, बेंजीन रिंग है आपकी एक लगी हुई इसमें, ठीक है। इधर लगा हुआ आपका SO3 और H, इधर लगा हुआ आपका NH2 group. क्या है, NH2 group आपका लगा हुआ है। प्रेजेंस किसकी होगी, अभी हमने देखा था NaNO2 और क्या होगा, HCl होगा, और टेम्परेचर आपका कितना होगा, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। NaNO2 plus HCl, temperature कितना होगा आपका, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड। जब ये रिएक्शन होगी तो आपका क्या बनेगा, यहाँ पर आपका बनता है डाई एजोटाइज्ड। क्या होता है, डाई एजोटाइज्ड आपका सल्फोनिलिक एसिड की प्राप्ति होती है। किस तरह से होगी, यहाँ पर जो आपका NH2 group लगा हुआ है और इधर आपका जो NaNO2 और HCl दे रखा है, ठीक है, तो यहाँ से आपका H2O बाहर निकल जाएगा और कुछ मात्रा में आपका NaCl, तो यहाँ पर बचेगा क्या, इसका जो नाइट्रोजन है वो आपका यहाँ आ जाएगा, ठीक है, यानी कि N2 group आपका यहाँ पर लग जाएगा आके, प्लस आपका क्या हो जाएगा Cl, तो Cl इसका जो H का जो Cl होगा HCl वाला, ये Cl आपका भी जाकर यहाँ पर लग जाएगा और इससे लगे ये दोनों हाइड्रोजन एक एक करके रिप्लेस हो जाएंगे, ठीक है। तो ये जो आपका बनेगा ये क्या होगा, डाई एजोटाइज्ड Sulphanilic acid, diazotized sulphanilic acid. अब क्या करना है, इनका कपलिंग करा देना है, यानी कि संयुग्मन करा देना है। किस तरह से होगा, दूसरी स्टेप में हम क्या करेंगे, संयुग्मन यानी कि कपलिंग। अब हमने कपलिंग करानी है, ठीक है। तो ये हमने क्या ले लिया, ये आपका क्या है इधर वाला, ये आपका डाई एजोटाइज्ड क्या है आपका, ये आपका हो जाएगा diazotized sulphonylic, sulphanilic acid, diazotized sulphanilic acid आपको मिल गया। प्लस दूसरा क्या लिया हमने, दूसरा है आपका, ठीक है, ये आपका, ये क्या था आपका डाईमेथिल एनिलीन, क्या था आपका, ये था हमने लिया था डाईमेथिल एनिलीन। अब डाईमेथिल एनिलीन ले लो इसके साथ में भी, क्या लेना है, डाईमेथिल एनिलीन, ठीक है, क्या लेना है भाई, डाईमेथिल एनिलीन। ये आपका हो गया di, diazotized sulphanilic acid plus आपका क्या है ये इधर वाला डाईमेथिल एनिलीन, डाईमेथिल एनिलीन और डाई एजोटाइज्ड सल्फोनिलिक एसिड। कपलिंग कर दो इन दोनों को, जोड़ दो, ठीक है, युग्मन कर दो इन दोनों का। युग्मन करने पर देखो क्या होगा, नाम ये लिखे हुए हैं, अब मैं इसको डिलीट कर रहा हूँ। तो यहाँ से माइनस एच सी एल जो आपका डाई एजोटाइज्ड सल्फोनिलिक एसिड होगा, उसके साथ में जो आपका सी एल बना हुआ है, ये वाला सी एल, ये वाला सी एल और जो आपका डाईमेथिल एनिलीन है, इससे लगा हुआ हाइड्रोजन, इस कार्बन से जो आपका हाइड्रोजन लगा होगा, ये दोनों मिलकर एच सी एल की फॉर्म में बाहर आ जाएंगे, ठीक है, दोनों मिलकर एच सी एल की फॉर्म में बाहर आ जाएंगे। और क्या होगा, इस नाइट्रोजन और इस बेंजीन के कार्बन के बीच में बॉन्डिंग हो जाएगी, यानी कि बॉन्ड आपका बन जाएगा, ठीक है, कुछ इस तरह से, कुछ इस तरह से आपका बॉन्ड यहाँ पर जो है ये बन जाएगा। देखो इनके बीच में ये वाले नाइट्रोजन और इस वाले कार्बन, इनके बीच में ये जो आपका बॉन्ड बना है ये न्यू बॉन्ड है, कैसा है, न्यू बॉन्ड है, ठीक है। तो ये आपका बॉन्ड यहाँ पर बना है, ठीक। अब क्या कर देना है, फर्दर इसकी रिएक्शन हमें किसके कर, किसके साथ में कर देनी है, अब इसकी रिएक्शन आपको NaOH के साथ में कर देनी है। किसके साथ में कर देनी है भाई, NaOH के साथ में। जब आप इसकी रिएक्शन करोगे, यहाँ पर हमें मिला क्या है, ये जो हमें मिला है ये क्या आपका हेलिएंथिन, क्या है आपका हेलिएंथिन, ये आपका है हेलिएंथिन, क्या है आपका ये, ये जो आपका मिला है पूरा, ये आपका क्या है हेलिएंथिन, क्या है हेली।
हेलिएंथिन, ठीक है, ये बना लो हेलिएंथिन। इसका दोबारा से NaOH के साथ में जब आप रिएक्शन करोगे तो क्या होगा भाई, NaOH के साथ में रिएक्शन जब आप करोगे तो क्या होगा, जो आपका S, SO3H लगा हुआ है, ठीक है, SO3H लगा हुआ है या सल्फोनिक, सल्फोनिल ग्रुप जो आपका लगा हुआ है, यहाँ से, यहाँ से क्या होगा आपका हाइड्रोजन बाहर चला जाएगा और इसका NaOH का क्या हो जाएगा, Na प्लस और OH माइनस, क्या हो जाएगा आपका Na प्लस और OH माइनस। तो यहाँ से आपका H प्लस की फॉर्म में जो है बाहर निकलेगा और इस पे कैसा रह जाएगा, माइनस का चार्ज ऑक्सीजन पे। तो यहाँ से जो प्लस का चार्ज वाला O Na होगा वो आपका ऑक्सीजन से जाके लग जाएगा, तो क्या बन जाएगा SO3Na, क्या बन जाएगा SO3Na बन जाएगा आपका, ठीक है। बाकी आपका सेम ज्यों का त्यों रहेगा। तो ये जो आपको प्राप्त होगा ये आपका क्या होगा, Methyl Orange. क्या होगा आपका, Methyl Orange, जो कि आपका एक प्रकार का क्या है, ये डाई है। क्या है आपका, एक डाई या रंजक है, ठीक है। क्या है, डाई या रंजक है। ध्यान रहेगा कि Methyl Orange का फॉर्मेशन किस तरह से हुआ था, ठीक है। तो आपको दो स्टेप हैं इसकी। नेक्स्ट इसकी अगर हम बात करें प्रॉपर्टीज या इसके गुणों की, तो इसके गुण कुछ दे रखे हैं। प्रॉपर्टीज नंबर वन कह रहा है कि Methyl Orange में, किसमें, Methyl Orange में डाई एजो, क्या होता है ये डाई एजो, यानी कि N two, N double bond N, इसको कहते हैं डाई एजो। क्रोमोफोर, ये जो आपका लगा रहता है नाइट्रोजन के, नाइट्रोजन से जो आपके दो C H three C H three लगे हुए थे, ये होता है आपका क्रोमोफोर व S O three H auxochrome होते हैं, ठीक है। तो ये आपके फंक्शनल जो ग्रुप उस पर लगे हुए हैं, तीनों के नाम दे रखे हैं। क्या होता है ऑरेंज में डाई एजो, डाई एजो होता है, क्रोमोफोर होता है और क्या होता है ऑक्सोक्रोम होते हैं, ठीक है। तीनों चीजें होती हैं। कह रहा है यह एनायनिक, क्या है, एनायनिक रंजक है। कैसा आपका एनायनिक डाई है, ठीक है, यानी कि आयनिक, और वो भी कैसा होगा आपका ऋण, ऋणायनिक, क्योंकि आयनीकरण पर सल्फोनेट ऋणायन देता है। जो आपका SO3H या SO3Na है वो क्या करता है, आयनीकरण पर या आयनाइजेशन करने पर आपको क्या मिलता है, सल्फोनेट आयन मिलता है, यानी कि SO3 minus, ये वाला आपको जो है सल्फोनेट आयन प्राप्त हो जाता है। इसलिए हम इसको क्या कहते हैं, यह एक अनायनिक रंजक है। कैसा है, अनायनिक रंजक है। दूसरा अगर हम बात करें दूसरा गुण की, इसका दूसरा प्रॉपर्टीज क्या है, कह रहा है Methyl Orange क्षारीय माध्यम में पीला, ये बात ध्यान रखने वाली है। दूसरा गुण, Methyl Orange क्या करता है, क्षारीय माध्यम में क्या कर देता है, पीला।
और अम्लीय माध्यम में लाल रंग देता है। याद रहेगा ना, क्षारीय माध्यम में पीला और अम्लीय माध्यम में लाल। कौन? Methyl Orange की बात कर रहे हैं यहाँ पर। कह रहा है जो आपका क्षारीय माध्यम में इसकी संरचना बेंजीनॉइड, क्या होता है? बेंजीनॉइड होता है। किसमें? आपका क्षारीय माध्यम में इसकी संरचना कैसी होती है भाई? बेंजीनॉइड होती है, जो अम्लीय माध्यम में क्विनोनॉइड संरचना में बदल जाती है। इतना ध्यान रहेगा ना। क्षारीय माध्यम में मिथाइल ऑरेंज की संरचना आपकी कैसी होती है? बेंजीनॉइड होती है। लेकिन अगर हम बात करें अम्लीय माध्यम की, तो यही संरचना कौन सी? बेंजीनॉइड वाली संरचना क्विनोनॉइड संरचना में बदल जाती है एसिडिक मीडियम में, ठीक है, याद रहेगा। तो यहाँ पर देखते हैं एसिडिक और बेसिक मीडियम की हम सब चर्चा करेंगे। ये जो आपका आयन है, ठीक है, क्या है आपका? सल्फोनेट आयन मिला है हमें सल्फोनिक एसिड से, तो और ये क्या आपका डाई एजो है, और ये क्या था आपका क्रोमोसोम, ठीक है, ये क्या था ऑक्सोक्रोम। तो तीनों इसमें ग्रुप है। अब यहाँ पर कह रहा है येलो बेंजीनॉइड फॉर्म, कैसी है आपकी, रंग कैसा येलो है और इसकी संरचना कैसी है आपकी, बेंजीनॉइड संरचना है। कह रहा है अल्कलीन मीडियम, कब? क्षारीय माध्यम में। कौन से माध्यम में? क्षारीय माध्यम की बात कर रहा है यहाँ पर। ये कैसा मीडियम है आपका? क्षारीय, ठीक है, एल्कली। अब देखो अब क्या होता है, क्षारीय माध्यम से अब इसको अगर आप अम्लीय माध्यम में ले जाओगे, क्षारीय माध्यम में क्या होता है पीला, और अम्लीय माध्यम में क्या हो जाता है, यही आपका परिवर्तित होकर रेड रंग का हो जाता है। कैसा हो जाता है आपका? रेड रंग का हो जाता है, ठीक है। और ये क्षारीय माध्यम में आपकी जो संरचना होती है कैसी होती है, ये आपकी होती है बेंजीनॉइड। क्या होती है? तो ये आपका कहलाता है बेंजीनॉइड, ठीक है। अब ये जो बेंजीनॉइड जब ये आपका कहा जाता है, जब ये आपका एसिडिक मीडियम में जाता है तो बेंजीनॉइड अपने आप को कन्वर्ट कर लेता है और क्या बना लेता है, क्विनोनॉइड फॉर्म। क्या बना लेता है? क्विनोनॉइड फॉर्म में अपने आप को एडजस्ट कर लेता है, जिसकी वजह से इसका रंग कैसा हो जाता है, रेड, ठीक है। कैसा हो जाएगा? रेड रंग हो जाएगा, ठीक है, इन एसिडिक मीडियम या अम्लीय माध्यम। तो याद रहेगा अम्लीय माध्यम किसका, बेंज Methyl Orange की हम बात कर रहे हैं। Methyl Orange में आपका क्या होता है, ये आपके क्षारीय माध्यम में, ठीक है, क्षारीय माध्यम में क्या होता है, पीला रंग देता है, और इसकी संरचना कैसी होती है, बेंजीनॉइड फॉर्म, ठीक है। अब यही क्या होता है, एसिडिक मीडियम में बेंजीनॉइड फॉर्म आपकी कन्वर्ट हो जाती है किसमें, क्विनोनॉइड फॉर्म में, ठीक है, और जिसका रंग कैसा हो जाता है, रेड कलर हो जाता है, ठीक है। ये बात है आपकी एसिडिक मीडियम या अम्लीय माध्यम की। इसके कुछ यूज दे रखे हैं दो एक, उनको हम देखते हैं। यूजेज ऑफ मेथिल ऑरेंज, किसकी बात कर रहे हैं, मेथिल ऑरेंज की बात कर रहे हैं। तो मेथिल ऑरेंज को कुछ उपयोग है एक दो, उनको हम देखते हैं एक एक करके। सबसे पहला उपयोग है इसका मेथिल ऑरेंज का, कह रहे हैं मेथिल ऑरेंज ऊन तथा रेशम को रंगीन नारंगी रंग देता है। किसको? ऊन और रेशम को, ऊन और रेशम को ये नारंगी रंग प्रदान करता है। कह रहा है फिर भी इसका उपयोग कपड़ा उद्योग में रंजक के रूप में नहीं किया जाता है, लेकिन ये रंग कैसा देता है? नारंगी। किसको? ऊन को और आपका रेशम को। फिर भी क्या होता है, इसका उपयोग कपड़ा उद्योग में नहीं किया जाता है, ठीक है। कपड़ा उपयोग में हम जो आपका Methyl Orendi डाई है उसका उपयोग कपड़ा उद्योग में नहीं करते हैं, लेकिन ये क्या करता है, Methyl Orendi ऊन और रेशम को नारंगी रंग प्रदान करने का काम करता है, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका Methyl Orendi, ठीक है। क्या हो गया? Methyl Orange. अच्छे से पढ़ लेना इसको। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching, share the video.